हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Musharraf Husain और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम को लेके। टॉन्सिल्स एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। छोटे बच्चों में जैसे ही वो चार पाँच साल के होते हैं उस समय उनको बार बार टॉन्सिल्स आने लगते हैं। टॉन्सिल्स बहुत घातक भी हो सकते हैं अगर उनका समय पे इलाज ना किया जाए, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है टॉन्सिल्स जो है वो कम होने लगते हैं। लेकिन अगर उम्र बढ़ने के साथ साथ भी टॉन्सिल्स कम ना हो और अगर बार बार ये आपको दिक्कत या परेशानी होती है तो फिर आपको इसका परमानेंट इलाज करने की ज़रूरत पड़ती है, जिसको टॉन्सिलेक्टमी या टॉन्सिल्स निकालने की सर्जरी कहा जाता है। तो पहले बात कर लेते हैं कि टॉन्सिल्स होते क्यों हैं और इनके लक्षण क्या होते हैं। टॉन्सिल्स होने का सबसे मुख्य कारण होता है viral infections. करीब सत्तर परसेंट केसेस में वायरस के इन्फेक्शन के कारण ही टॉन्सिल्स होते हैं और बाकी केसेस में वो किसी bacterial infection या दूसरे केसेस से भी हो सकते हैं। bacterial infection में या viral infection में किसी भी कारण से आपको टॉन्सिल्स हों, जनरली बुखार आता है और अगर बुखार तेज़ आए और ये अचानक से पैदा हो जाए तो इसको acute tonsillitis कहते हैं। इसके लक्षण क्या हो सकते हैं कि मरीज़ को बुखार आएगा, हो सकता है सर्दी ज़ुकाम भी हो जाए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सर्दी ज़ुकाम हो, बिना सर्दी ज़ुकाम के भी टॉन्सिल्स हो सकते हैं। गले में एक दर्द होगा, भारीपन होगा, खांसी आ सकती है, बच्चे को ऐसा लगता है कि गले में कुछ फंसा है और कई बार बच्चा खांसते खांसते उल्टियाँ भी कर देता है। लेकिन अगर ये बार बार recurrent होते हैं तो फिर fever नहीं आता है या हल्का फुल्का fever आता है, इसको chronic tonsillitis के नाम से जाना जाता है। उसमें यही होता है कि बच्चे को खाने में दर्द होता है, गले में दर्द होता है और यहाँ पे कुछ गिल्टियाँ आने लगती हैं, यहाँ पे सूजन सी दिखाई देने लगती है। ये जनरली bacterial infections में होता है। कई बार जो टॉन्सिल्स के ऊपर सफ़ेद सफ़ेद दाने भी निकलने लगते हैं, उसको क्यूसी के नाम से जाना जाता है और ये माना जाता है कि ये बैक्टीरियल tonsillitis है। और कई बार बैक्टीरियल tonsillitis बहुत ख़तरनाक भी हो सकती है, उसका असर आपकी किडनीज़ पे या हार्ट पे भी जा सकता है, जिससे एंडोकार्डाइटिस जैसी बीमारियां भी हो सकती है। इसलिए आप कभी भी आपके बच्चे को अगर टॉन्सिल्स आ जाते हैं तो उसको हल्के में ना लें, और अगर बहुत तेज़ बुखार है, बच्चे को निगलने में दिक्कत हो रही है और ख़ास तौर से उसको सांस लेने में दिक्कत होने लगे तो ये इमरजेंसी कंडीशन होती है। उस समय आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें या बच्चे को अस्पताल में जाके भर्ती कराएं। हालांकि कुछ एंटीबायोटिक देने से, एंटीपायरेटिक देने से, पेन किलर देने से ये सबसाइड हो जाता है और ठीक हो जाता है, लेकिन अगर recurrent होता है तो फिर इसका इलाज टॉन्सिलेक्टमी ही होता है। एक चीज़ और ध्यान रखें, छोटे बच्चों को कभी भी डिस्प्रिन या एस्प्रिन जैसी दवाई ना दें, क्योंकि इससे बहुत नुकसान होने के डर रहते हैं बच्चों में। आप सिंपली पैरासीटामोल दे सकते हैं या जो खांसी वगैरह के सिरप या दवाइयाँ डॉक्टर आपको एडवाइस करता है वो आप ले सकते हैं। एंटीबायोटिक्स का बहुत अच्छा रोल रहता है। viral tonsillitis या viral tonsils अपने आप ही पाँच से सात दिन में ठीक हो जाते हैं। आपको सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत पड़ती है। कई बार ये भी आपने देखा होगा कि मौसम बदलता है तो टॉन्सिल्स आ जाते हैं।
उसका कारण मौसम बदलना नहीं होता है, बल्कि जब मौसम बदलता है तो वायरस या बैक्टीरिया के लिए फेब्राइल कंडीशंस पैदा हो जाती हैं और वो एक्टिव हो जाता है। और उस समय आप बच्चे जब सर्दी गर्म खाते हैं या ठंडी और गर्मी का मौसम बदलता है तो उस समय ये इन्फेक्शन होने का ज़्यादा डर रहता है और उसी समय टॉन्सिल्स होने का ज़्यादा डर रहता है। तो आप ध्यान रखें अपना और अपने बच्चों का कि आपको बार बार ये टॉन्सिल्स ना हो और आपको कोई बड़ी दिक्कत सामने ना आए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर लें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.